C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा पाँच की हिंदी की पाठ्यपुस्तक रिमझिम में संकलित एक पाठ। पाठ का शीर्षक है
एशियाई शेर के लिए मीठी गोलियाँ।
एशियाई शेर के लिए मीठी गोलियाँ पाठ हमें बताता है कि शेर भी कभी बीमार पड़ सकता है और तब उसकी देखभाल उसी तरह करनी पड़ती है जिस तरह बीमार पड़ने पर हम अपनी देखभाल करते हैं।
नई दिल्ली। घाघस एक एशियाई शेर, चिकित्सा की दुनिया का एक जीता जागता चमत्कार बन गया। बचने की कोई उम्मीद ना होने पर भी आज वो ज़िंदा है और पहले की तरह गरजता है।
घाघस को अक्टूबर 2004 को दिल्ली के चिड़ियाघर में लाया गया था। वो चिड़ियाघर के माहौल में अच्छी तरह से रम गया था।
पंद्रह मार्च को उसने रोज की तरह अपना खाना पूरा नहीं खाया। चिड़ियाघर के डॉक्टरों ने इस बात पर ध्यान देते हुए उसे तीन दिन तक लगातार सुई लगाई, पर इससे उसे कोई फ़ायदा ना हुआ। अब तो उसने खाना एकदम छोड़ ही दिया था और मुँह से लार भी बहने लगी थी।
घाघस की गिरती हुई हालत देख उसके खून के नमूने जाँच के लिए भेजे गए। हालाँकि इस बीच घाघस ने थोड़ा बहुत तो खाना शुरू कर ही दिया था, पर उसकी हालत ठीक नहीं कही जा सकती थी।
वो अपने पिछले पैरों से लंगड़ाने भी लगा था और ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था।
दिल्ली के चिड़ियाघर के निदेशक डी एन सिंह ने बताया,
एक महीने बाद तो हालत ये हो गई कि घाघस अपने शरीर का पिछला हिस्सा उठाने में असमर्थ हो गया। हमने उसे नियमित रूप से दिए जाने वाले मांस के स्थान पर मटन और चिकन खाने के लिए दिया। खाने में किए गए बदलाव का असर हुआ और घाघस ने 70-80 प्रतिशत तक खाना खाया, जो कि एक अच्छा संकेत था। हालाँकि उसकी हालत में कोई सुधार नज़र नहीं आ रहा था। घाघस को इलाज के लिए दूसरे विशेष चिकित्सकीय पिंजरे में रखा गया। उसके इलाज में कोई कोताही नहीं बरती जा रही थी। उसके शरीर की भाप से सिकाई भी की जाती थी और अब वो भोजन भी अच्छी तरह से लेने लग गया था। पर हालत उसकी वैसी ही बनी हुई थी। चिड़ियाघर के सभी लोग चिंतित हो गए। हालत ऐसी हो गई थी कि अब दिन गिनने के अलावा कोई चारा न था। घाघस की ये दशा देखकर हमने गुजरात के वन्य जीव विशेषज्ञों से ये सोचकर सलाह लेने का निर्णय किया कि सिंह भारत में सिर्फ़ गुजरात के गिर जंगलों में पाए जाते हैं। शायद वे ही कोई राह सुझा सकें।
सिंह ने आगे बताया, गुजरात के प्रमुख वन्यजीव संरक्षक ने उन्हें आणंद के डॉक्टर आर जी जानी से संपर्क करने का सुझाव दिया। घाघस के इलाज की रिपोर्ट देखने के बाद डॉक्टर जानी ने उसे होम्योपैथी दवाइयाँ देने की सलाह दी। होम्योपैथी इलाज शुरू होने के दो माह के भीतर ही घाघस की हालत सुधरनी शुरू हो गई और अब वो अपने चारों पैरों पर खड़ा हो पा रहा था। ये बात है तीन अगस्त की, यानी कि पूरे छह माह वो तकलीफ़ में रहा। बीमारी की वजह से वो बहुत कमज़ोर हो गया है, पर हालात में अभी सुधार है।
एशियाई शेर के लिए मीठी गोलियाँ।
अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम। पाठ समन्वय लता पांडे, निर्माण संचालन प्रभुदयाल खट्टर,
कलाकार सुचित्रा गुप्ता और विजय सिन्हा।
ध्वन्यांकन दीपक पांडे, निर्माण सहयोग दाऊदयाल चतुर्वेदी तथा निर्माण एवं प्रस्तुति वंदना हरिमर्दन।